अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to annia's kitchen. आज हम आपके लिए बना रहे हैं बहुत ही मज़े का dahi chicken. ईद के लिए एक ज़बरदस्त रेसिपी है, आप भी बनाइएगा। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे जाके ऑल के ऑप्शन पे क्लिक ज़रूर करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो dahi chicken के लिए मैं आपको बताऊंगी कि सबसे पहले हमने लिया है एक किलो चिकन। ये मैंने पूरी मुर्गी ली है, वो तकरीबन एक किलो ही है या थोड़ी सी ज़्यादा है। इसको हम मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेशन के लिए डाल रहे हैं आधा किलो दही। अब इसमें स्पाइसेस जाएंगे, एक टीस्पून नमक, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ले रही हूँ, आप भी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। एक टीस्पून सुरख मिर्च, एक टीस्पून हल्दी। हल्दी और सुरख मिर्च के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ कि ये दोनों चीज़ें हमारे घर में बिल्कुल खालिस इस्तेमाल होती हैं। मेरी अम्मी ख़ुद इनको बाज़ार से लाती हैं, धो के फिर ख़ुद पिसवाती हैं, बल्कि हल्दी तो हम घर में ही पीसते हैं। तो ये चीज़ें आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोशिश होनी चाहिए हमारी कि जो चीज़ हम खालिस इस्तेमाल कर सकते हैं ज़रूर करें। तो ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। बाज़ार से हल्दी लाएं, हमारे मुल्क में आम मिलती है, अदरक की तरह होती है। बस इसको ला के धो के दो तीन बॉयल दें पानी में और फिर दो तीन दिन धूप में खुश्क करें। जब बिल्कुल खुश्क हो जाए तो चॉपर में इसको मोटा मोटा चॉप कर लें और किसी भी डब्बे में इसको महफूज कर लें और जब ज़रूरत हो थोड़ी सी निकालें और बिल्कुल पाउडर की तरह पीस लें। बिल्कुल खालिस हल्दी होगी। अब इसमें डालेंगे एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून पिसा हुआ सूखा धनिया। अब हम तमाम चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि ये सारे मसाले चिकन को अच्छी तरह लग जाएं। चिकन मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे और आधे घंटे बाद कुकिंग शुरू करेंगे ताकि ये सारे मसाले जो हैं वो चिकन में अच्छी तरह रच जाएं।
अब हम कुकिंग स्टार्ट करते हैं, लेकिन पहले मैं आपको बताऊं कि मैंने तीन अदद प्याज लिए थे, उनको मैंने फ्राई किया है और लाइट ब्राउन कर लिया है। इसको हम साइड पे रखेंगे और अब हम लेंगे एक कप ऑयल। एक कप ऑयल ले रहे हैं हम। जब ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे लहसुन। ये मैंने लहसुन के दो जवे लिए हैं, उनको मोटा मोटा चॉप कर लिया है। लहसुन के साथ ही हम इसमें डालेंगे सब्ज़ मिर्च। ये दो अदद सब्ज़ मिर्चें ली हैं मैंने, उनको भी मोटा मोटा काटा है। अब हम इन दोनों चीज़ों को फ्राई करेंगे। थोड़ी देर इनको फ्राई किया है हमने। अब हम इसमें डालेंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। आप भी सोच रहे होंगे कि मैरिनेशन मैंने किसी और बॉल में की थी और अब मैं आपको ये वाला बॉल दिखा रही हूँ। असल में मुझे उसकी ज़रूरत थी, इसलिए मैंने चिकन को इस बॉल में शिफ्ट कर दिया था। इसको हम अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। चिकन को हम ज़रा तेज़ आंच पर ही पकाएंगे, क्योंकि चिकन का अपना पानी भी होगा और दही का पानी भी, तो चिकन बहुत जल्दी गल जाता है, इसलिए ज़रा तेज़ आंच पे ही पकाएंगे कि बहुत ज़्यादा ना गले और इसकी बोटियाँ टूटे ना। और अभी हम इसको कवर भी नहीं करेंगे, कवर करने से भी चीज़ जल्दी गल जाती है। थोड़ी देर इसको ऐसे ही पकने देंगे। ये देखें पक रहा है चिकन और थोड़ा गल भी गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर। तीन अदद मैंने टमाटर लिए हैं और उनको मोटा मोटा काट लिया है। साथ ही इसमें हम शामिल करेंगे ब्राउन की हुई प्याज। अब दोनों चीज़ों को हम चिकन में मिक्स कर देंगे ताकि ये भी अच्छी तरह गल जाएं और ग्रेवी में हमें नज़र ना आए।
इनको मिक्स करके अब मैं इसमें डालूँगी सूखी मेथी। एक टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ सूखी मेथी। ये तीनों चीज़ें डाल के इनको मिक्स कर देंगे हम। इनको मिक्स करने के बाद अब चिकन को कवर करेंगे। अब दोबारा से हम इसको चेक करेंगे। बहुत ही मज़े का लग रहा है और बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। अभी इसको थोड़ी देर हम और पकाएंगे कि ज़रा पानी इसका थोड़ा और खुश्क हो जाए। ये देखें जी, बहुत ही मज़े का लग रहा है चिकन। तकरीबन पक चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला एक टीस्पून और साथ ही डालूँगी सब्ज़ धनिया। सब्ज़ धनिया मैं काट के फ्रीज़ कर लेती हूँ, वही डाल रही हूँ इसमें। और दो मिनट के लिए इसको दम पे लगा देंगे। ये देखें जी, मज़े का dahi chicken तैयार है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। ये देखें कितना अच्छा लग रहा है, बहुत मज़े का dahi chicken तैयार हो गया है। आप भी ईद पे बनाएं और गर्मा गर्म नान और रोटी के साथ खाएं तो इसका मज़ा और दोबाला हो जाएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह।